माई नेम है लक्षेत्रो और आज मैं बना हुगा आप लोगों के लिए एक बहुत सिंपल चोक्रेटी कुकिज तो हमें इस वावल में थोड़ा सा बटर लेना है और बटर को हम इसमें डाल देंगे सारा बटर सारा इसमें डाल देंगे और इसके बाद हमको लेनी है थोड़ी से शक्कर हमें 100 ग्राम याप पर बटरी है और थोड़ी से शक्कर मिलाएंगे ऐसे दोस्तों हमको इसको फ्लफी बना रहा है ना इसमें इसे धीरे दीरे ऐसे ऐसे गुमाएंगे अगर आप चारे तो थोड़ा सा फास्की घुमा सकता है पर थोड़ा सा हम इसको जितना अच्छा प्लफी करेंगी यह उतना इस अच्छा विश्क बनेगा अब हम इसमें मैंदा मिलाएंगे इसको मैंदा मैं मिला मैंदा इसमें मिला लिया है अब हम बेकिंग पाउडर टी वाले चमच से बेकिंग पाउडर दुरसा मिलाएंगे फ्रेंड रूम चोक्लेट कुकीज बना रहे हैं इसमें दो चमच टी स्पून से कोकु पाउडर डालेंगे पहले एक और फिर दो अब इसे गुल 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 गुमाएंगे अब हम इसको हाथ से मिला कर एक डो बनाएंगे इसे पूरा चोक्लेटी करना है क्योंकि हम चोक्लेट बिस्कित डाल रहे हैं इसे पर यहां से सारे मेंदे को इधर ले सकते हैं और यहां फिर यहां से दो आशा ले लेंगे हमने अपनी चोक्लेट कुकीज का यह डो बना लिया है तो अब हम इसको हाफ एंडार के लिए फ्रीज में रखेंगे और इसके बाद निकाल देंगे देखियो दोस्तों यह कितने अच्छे से सैट हो गया है तो अब हम इसकी जो बेकिंग त्रेय है इसमें थोड़ा सा बटर लगाएंगे ताकि वो चिपके ना हमें से हाथ से यह करना है हाथ से इससे पहलाना है पूरी जगह को अब हम इस डो को लेकर शेप देंगे अब हम तो मैं तो नॉर्मल शेप का ही बना रहा हूँ इसको पहले रोल करेंगे और हम इसको गैप से रखेंगे ताकि क्यूंकि हमको इसको हम इसको इसमें डिप कर देंगे थोड़ी से ज्यादा आ गई है तो हम इसे निकाल देंगे और अब इसके अंदर कर देंगे ऐसे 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 फिर यहाँ दोस्तो हमारी कुकी इस कितना अच्छे से दिख रही है और इसका शीप भी अच्छा गया है अब हम इसको 15 मिनट्स के लिए माइक्रोवेल में रख देंगे